कि वो वक्त जैसे वही थम क्यों नहीं गया? और क्यों हम अचानक इतने बड़े हो गए हैं, कि उन सारी यादों को पलट कर देखने का, हमारे पास अब समय तक नहीं रह गया? हर किसी के लिए स्कूल तो जैसे उसका दूसरा घर था, देर से आना, देर से जाना, ती सुनाने को, टीचर्स की नकल करना, हर नए सेशन में सोचना, यार, कोई नई लड़की तो आय अब एक, और अगर सच में कोई आ गई, तो सारा दिन हर यार से यही कहना, अबे, तिरी भाबी है, जरा इज़्जत से तो देख, यूं तो दोस्ती हम सब में बहुत पक्की थी, पर हाँ, जिससे चिड़ो, उसके लिए थो वाश्रूम तक में गालियां लिक रखी थी, पर किसने सोचा था कि उन सारी यादों का, सारी मस्तियों का, सारे खास लम्हों का सफर एक पल में खतम हो जाएगा, और जहां कभी ना जाने के लिए रोया करते थे, वही स्कूल, आज हम सब को इतना याद आएगा, याद आता है ना स्कूल का वो आखरे दिन, जब हम सब ने अलवेदा कहकर एक दूसरे को गले लगाया था, हमारी आरी देखकर सिर्फ टीचर्स का ही नहीं, सारे स्कूल तक का दिल भर आया था, ना जाने कितने वादे किये उस दिन, कि याद रखेंगे हम सब एक दूसरे को, और इन पलों को जो हमने साथ बिताए हैं, और आज उनी आदों को साथ लेकर, हम सब हर एक टकरार तक को पीछे छोड़ाएं, किसी ने सची कहा है न, कि जिन्दगी अपना इतिहास फिर नहीं दौराएगी, कुछ साल बाद ये सारे पल बहुत याद आएंगे, जब हम सब दोस्त अपनी अपनी मन्जिल पर पहुँच जाएंगे, अकेले जब भी होंगे, साथ बिताय यही लमहे याद आएंगे, पैसे तो बहुत होंगे, पर शायद खर्ज करने के लिए लमहे कम पड़ जाएंगे, एक कप चाय भी याद दोस्तों की दिल आएगे, यही सोचते सोचते, शायद आखे भी नम हो जाएंगे, जी भर कर जी लो इन पलों को दोस्तों, क्योंकि जिन्दगी अपना इतिहास फिर नहीं दोर आएगे, जिन्दगी अपना इतिहास फिर नहीं दोर आएगे, झाल झाल